Priyanka Chopra की नेटवर्थ करोड़ों में है। उनके पति निक जोनस भी कमाई के मामले में कुछ कम नहीं है। दोनों ही पति पत्नी मिलकर एक लैविश जिंदगी जीते हैं। लेकिन अब इस कपल को लेकर जो खबर आई है फॉरेन मीडिया से, वो बेहद शॉकिंग है। फॉरेन मीडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक Priyanka Chopra और निक जोनस कंगाल हो गए हैं। इसी के चलते Priyanka Chopra और निक जोनस को अपना आलिशान मेंशन छोड़कर एक दूसरे घर में रहना पड़ रहा है। इस मेंशन को Priyanka और निक ने अपनी शादी के बाद खरीदा था। 2019 में Priyanka और निक ने 150 करोड़ रुपए में इस मेंशन को खरीदा था, जिसमें कई सारे कमरे हैं, शानदार लोकेशन पर है, स्विमिंग पूल भी इस मेंशन में है और Priyanka Chopra खुद अपने इस मेंशन को समय-समय पर फ्लॉन्ट कर चुकी है। वो पूल पार्टीज करती नजर आई है, वो पूल में आराम करते नजर आई है। फॉरेन मीडिया के मुताबिक Priyanka Chopra और निक जोनस ने अपने इसी मेंशन को अब रेंट पर दिया है। इसके पीछे रीजन ये है कि पिछले एक साल से Priyanka और निक अपने मेंशन पर जो लोन लिया हुआ था उसकी EMI नहीं चुका पाए थे, जिसके चलते या तो Priyanka और निक को मार्केट से कम प्राइस पर इस मेंशन को बेचकर बैंक को पैसा चुकाना पड़ता और या फिर मेंशन को किराए दो ताकि जो किराया आए वो डायरेक्ट बैंक को जाए। Priyanka Chopra और निक जोनस ने सेकंड ऑप्शन चूज किया है। उन्होंने अपने इस बड़े मेंशन को रेंट पर दिया है और बैंक से ये डील हुई है कि जो भी रेंट का पैसा आएगा वो डायरेक्ट बैंक को जाएगा, जिससे Priyanka और निक जोनस का लोन उतरेगा। यानी कि Priyanka और निक जोनस EMI नहीं भरने के कारण डिफॉल्टर चल रहे थे और तब बैंक बीच में आया और बैंक के साथ ये डील हुई और तब Priyanka और निक ने अपने इस घर को रेंट आउट किया। अगस्त 2023 में उन्होंने ये मेंशन छोड़ा और वहाँ पर टेनेंट्स रखे। Priyanka और निक जोनस अब दूसरे घर में रह रहे हैं। फॉरेन मीडिया का कहना है कि इनकी मंथली EMI एक लाख डॉलर्स आती थी। जिस तरह की बड़ी सेलिब्रिटी Priyanka Chopra है और जिस तरह से ये दोनों अपना स्टेटस बताते हैं सोशल मीडिया पर, उस हिसाब से क्या ये एक लाख डॉलर्स की EMI भी नहीं भर सकते? वेल, अगर ऐसा है तो फिर ये दोनों कंगाल है और ये सिर्फ सोशल मीडिया पर अपनी लाइफस्टाइल शो ऑफ कर रहे हैं, असल में इनकी ज़िंदगी ऐसी नहीं है। हालांकि Priyanka और निक जोनस की फाइनेंशियल कंडीशन के बारे में असली सच्चाई क्या है ये तो कहा नहीं जा सकता, because दोनों में से किसी ने भी ऑफिशियली कुछ नहीं कहा है। लेकिन ये बात ज़रूर है कि Priyanka ने और निक ने ये जो मेंशन खरीदा था 2019 में, अगस्त 2023 में उन्होंने इस मेंशन को छोड़कर एक दूसरे घर में रहना शुरू किया, जबकि इस घर को Priyanka और निक ने अपनी बेटी मालती के हिसाब से डिज़ाइन कराया था। उसके लिए भी अलग से रूम और फैसिलिटीज़ की गई थी, लेकिन इस मजबूरी में Priyanka और निक को ये घर छोड़ना पड़ा था।